मंत्री ये दावा जरूर कर रहे हैं कि दिल्ली के हालात संभल गए हैं, लेकिन इन हालात के संभलने को लेकर विरोधी पार्टियां क्या राय रखती हैं वो भी थोड़ी देर में सामने आएगा, जो News18 India आप तक पहुंचाएगा। चलिए इसी के साथ ही खबरों में आगे बढ़ लेते हैं। चीन दुनिया भर में अकेला पड़ता जा रहा है। एक तो भारत ने चीन के उनसठ ऐप पर पाबंदी लगाकर उसे तगड़ा झटका दिया है, तो वीगर मुसलमानों के मानवाधिकार के मुद्दे पर सत्ताईस देशों ने चीन में जांच की मांग उठा दी है। उधर America ने चीन की कंपनियों ZTE और हुआवेई को सुरक्षा के लिए खतरा बताया है और इस बीच दुनिया भर में तिब्बत की आजादी की मांग के लिए प्रदर्शन बढ़ गए हैं। यहां तक कि हांगकांग में ही चीन की नीतियों का विरोध तेज हुआ है और America के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप तो लगातार कोरोना के लिए चीन को ही जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। तो ये सात तस्वीरें जिसपे चीन अलग थलग पड़ता हुआ दिखता हुआ नजर आ रहा है। चीन के उनसठ ऐप भारत में बंद हुए हैं और ये जो बैन होने की प्रक्रिया है ये आगे भी जारी रहेगी। सुरक्षा कारणों से भारत सरकार ने इन ऐप्स को बंद किया है। साथ ही सत्ताईस देशों में चीन को घेरने की कवायद हो रही है। जो प्रदर्शन है अलग तिब्बत की आज़ादी की मांग को लेकर वो मुखर होता जा रहा है। यूएस की सुरक्षा के लिए भी लगातार खतरा बताया जा रहा है चीन को। और चीन, आपने तो America को देखा ही है कि वो बार-बार कोरोना के लिए जिम्मेदार ठहराता रहा है चीन को। हांगकांग में प्रदर्शन हो रहा है चीन के खिलाफ, ये प्रदर्शन दुनिया के बाकी हिस्सों में भी हो रहा है। तो एक तरह से अलग थलग पड़ता नजर आ रहा है चीन इस वक्त। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में चीन और पाकिस्तान के झूठ को एक बार फिर करारा झटका लगा है। चीन और पाकिस्तान मिलकर कराची आतंकी हमले के लिए भारत के खिलाफ प्रस्ताव लाना चाहते थे, लेकिन सुरक्षा परिषद के सदस्य देशों ने भारत के खिलाफ प्रस्ताव का विरोध किया और चीन के समर्थन वाला पाकिस्तान का प्रस्ताव सुरक्षा परिषद में नहीं आ सका। अब खबर ये आ रही है कि सुरक्षा परिषद के बयान में भारत का जिक्र नहीं होगा। और इसके साथ ही खबर ये भी कि एलएसी पर तनाव के दौरान कल चुशूल में भारत और चीन के बीच सेना के कोर कमांडर स्तर की बैठक बारह घंटे से भी ज्यादा वक्त तक चली और ये बैठक मंगलवार यानी कल सुबह तक तकरीबन ग्यारह बजे शुरू हुई थी, जो कि देर रात ग्यारह बजे यानी कि बारह घंटे तक चलती रही। और इससे पहले दोनों देशों के बीच कमांडर स्तर की बातचीत बाईस जून को और छह जून को एलएसी के करीब चीन के हिस्से वाले मोल्डो में हुई थी। पहली बार छह जून को कमांडर स्तर की वार्ता हुई थी, जिसमें दोनों पक्ष कई स्थानों पर पीछे हटने के लिए सहमत हो गए थे। भारत ने तब चीन से एलएसी पर चार मई से पहले की अपनी सैन्य पोजीशन पर लौटने के लिए कहा था। इधर मानवाधिकारों के उल्लंघन में चीन के खिलाफ विश्व स्तर पर घेरेबंदी हो रही है। वीगर मुसलमानों पर जुल्म के मामले में सत्ताईस देशों ने चीन में जांच की टीम के दौरे की अपील की है। ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी समेत कुल सत्ताईस देशों ने यूएन मानवाधिकार परिषद में वीगर मुसलमानों का मुद्दा उठाया है। चीन में वीगर मुसलमानों के मानवाधिकार का उल्लंघन आम बात है और लंबे समय से ये विवाद का विषय बना हुआ है।
तो वीगर मुसलमानों के साथ जिस तरह के जुल्म सितम चीन में होते रहे हैं, ये कोई नई बात नहीं है, लेकिन इस पर अब कई देश एक साथ आकर चीन के खिलाफ घेरेबंदी करते हुए नजर आ रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि मानवाधिकारों के उल्लंघन में चीन के खिलाफ अब विश्व स्तर पर घेरेबंदी हो रही है। दो तस्वीरें देखिए और समझिए कि आखिर ये मसला क्या है। वीगर मुसलमानों पर जुल्म के मामले में 27 देशों ने चीन में जांच टीम के दौरे की अपील की है। इसका सीधा मतलब यह है कि वीगर मुसलमानों पर किस तरह का अत्याचार, जुल्म सितम चीन किया करता रहा है, पहले भी करता रहा है, अभी भी वो सिलसिला जारी है। और अगर इस तरह से दूसरे दुनिया के देश हस्तक्षेप नहीं करेंगे, इस मसले को नहीं उठाएंगे, जिसमें ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी सहित 27 देश हैं, तो ये वीगर मुसलमानों के साथ जुल्म की कहानी आगे भी यूं ही चलती रह सकती है। भारत में चीन के उनसठ ऐप बैन किए जाने के बाद चीन को एक और झटका लगा है। खबर है कि America ने चीन की दो बड़ी टेलीकॉम कंपनियां ZTE और हवावेई को देश की सुरक्षा के लिए खतरा बता दिया है। America में दूरसंचार के क्षेत्र पर नजर रखने वाली एजेंसी FCC यानी फेडरल कम्युनिकेशन कमीशन ने दावा किया है कि इस बात के पर्याप्त सबूत मिले हैं कि ZTE और हवावेई से America के नेटवर्क को खतरा हो सकता है। और America तो सच्चाई ये है कि इस वक्त चीन को पूरी तरह से घेरने की कवायद में लगा हुआ है और उसे जहां-जहां शक लग रहा है वहां-वहां चीन से वो संपर्क तोड़ने में जुटा हुआ है। इसका सीधा मतलब ये है कि वो अब चीन को फ्रंट फुट पर आकर विरोध करने के लिए तैयार दिख रहा है। चीन के बढ़ते विरोध के बीच हिमाचल प्रदेश सरकार ने चीन में बने कृषि उपकरणों और मशीनों की खरीदारी पर रोक लगाई है। हिमाचल के कृषि मंत्री रामलाल मारकंड ने इसके आदेश जारी किए हैं, जिसमें साफ कर दिया गया है कि राज्य में किसानों को चीन के बने उपकरण नहीं दिए जाएंगे। और इसी के साथ ही पाकिस्तान भारत चीन सीमा विवाद का फायदा उठाने की कोशिश में जुटा हुआ है। दरअसल मामला यह है कि पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई ने आतंकी संगठन अल बद्र के आतंकियों को चीनी खुफिया एजेंसी एमएसएस से मिलवाया है और इस मीटिंग का मकसद आतंकियों को कश्मीर में हथियारों की सप्लाई और फंडिंग बताया जा रहा है। वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान पीओके में पाकिस्तान कैंप में आतंकियों को ट्रेनिंग भी दे रहा है। तो हमारे साथ हमारे सहयोगी इसी खबर पर नीतीश जुड़ रहे हैं। नीतीश, पाकिस्तान की दौरी चाल कहीं टाई टाई फिस तो नहीं हो जाएगी?
देखिए, हमेशा से यही होता रहा है और इस बार जो है पाकिस्तान बिल्कुल एक सोची, सोची समझी स्ट्रैटेजी के तहत ये दो जो तनाव चल रहा है लद्दाख को लेकर, गलवान वैली को लेकर भारत और चीन में, उसका फायदा उठाने की कोशिश में है। और इसी वजह से वो चीन के साथ, जिसको उसका काफी अच्छा दोस्त माना जाता है, हमेशा से साथ दिया है चीन ने, उसके साथ भी वो चाल खेल रहा है। एक और जहां उसने एमएसएस, जो मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट सिक्योरिटी, जो चाइनीज इंटेलिजेंस एजेंसी है, उसके लोगों को उसने अल बदर के आतंकियों से मिलवाया है। और दूसरी ओर वो मीरपुर में जो पीओके में वहां पर एक कैंप है, ट्रेनिंग कैंप है पीओके का, मीरपुर के पास, वहां पर उइगुर्स जो मुस्लिम्स हैं सिंजियांग प्रोविंस में China के, उनको जो है ट्रेनिंग दे रहा है, उनको हथियार मुहैया करा रहा है। तो जाहिर तौर से पाकिस्तान जो है इस तनाव का फायदा उठाने की कोशिश में है और चीन अपने दोस्त चीन के साथ भी जो है गेम खेल रहा है।
पहले तो नीतीश, पाकिस्तान और चीन आपस में ये समझ लें कि फायदा कौन उठा रहा है, पाकिस्तान चीन का उठा रहा है या चीन पाकिस्तान का उठा रहा है, और बाकी तो फिर बाद में भारत इन लोगों से निपट ही लेगा। शुक्रिया जानकारी के लिए। कोरोना के बढ़ते खतरे को देखते हुए America के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर चीन पर गहरी नाराजगी जाहिर की है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि कोरोना की महामारी पूरी दुनिया में फैली हुई है, जिससे America को भी जबरदस्त नुकसान उठाना पड़ा है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि वो चीन से बेहद ज्यादा गुस्से में है। लोग इसे देख सकते हैं, लेकिन मैं इसे महसूस कर सकता हूं। चीन पर नाराजगी जताते हुए America के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने ट्वीट किया है, जिसमें उन्होंने लिखा है, जैसे कि मैंने देखा कि ये महामारी पूरी दुनिया में फैली हुई है, जिससे America को भी जबरदस्त नुकसान उठाना पड़ा है। मैं चीन से बेहद ज्यादा गुस्से में हूं। लोग इसे देख सकते हैं, लेकिन मैं इसे महसूस कर सकता हूं। नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली पर इस्तीफे का दबाव बढ़ गया है। हालांकि पीएम ओली इस्तीफे के लिए तैयार नहीं दिख रहे। खबर है कि सत्ताधारी कम्युनिस्ट पार्टी की ओर से ये ही उनके इस्तीफे की मांग हुई है और जिस पर चर्चा के लिए पीएम ओली ने कैबिनेट की एक आपात बैठक की। खबर ये भी आ रही है कि पीएम ओली ने चीन के राजदूत से इस पर चर्चा भी की, लेकिन सूत्रों का दावा यह है कि चीन भी उनकी मदद करने में नाकाम रहा। जम्मू कश्मीर के पुलवामा में देर रात से ही सुरक्षा बल और आतंकियों के बीच मुठभेड़ जारी है। पुलवामा के त्राल में सुरक्षा बल और आतंकियों में मुठभेड़ चल रही है। बताया जा रहा है कि वहां दो से तीन आतंकी छिपे हुए हैं। तो ये इस वक्त पुलवामा से बड़ी खबर। और आप बीते दिनों का कुछ अगर पन्ने पलटें तो आपको लगेगा कि पुलवामा में कुछ आतंकी ज़्यादा ही एक्टिव हैं, लेकिन सेना पूरी चौकसी के साथ इनके मंसूबों को नेस्तनाबूद करने में जुटी हुई है। जम्मू कश्मीर के पुलवामा में देर रात से ही सुरक्षा बल और आतंकियों के बीच मुठभेड़ जारी है और इस पर लगातार जो अपडेट्स हैं वो ये हैं कि दो से तीन आतंकी वहां छिपे हैं। जम्मू कश्मीर के सोपोर में आतंकियों की फायरिंग में सीआरपीएफ का एक जवान शहीद हुआ है। आतंकियों की फायरिंग में तीन सीआरपीएफ के जवान घायल भी हुए हैं। वहीं एक नागरिक की भी गोली लगने से मौत हुई है। सोपोर में आतंकियों ने पुलिस और सीआरपीएफ के जवानों पर फायरिंग कर दी। सुरक्षा बल के ये जवान गश्त कर रहे थे, लेकिन तभी आतंकियों ने उन पर फायरिंग की। सुरक्षा बल के जवानों ने भी आतंकियों पर जवाबी फायरिंग की। सोपोर में ही सीआरपीएफ जवानों के एक बच्चे को बचाने की तस्वीर सामने आई है। आतंकियों की फायरिंग में बच्चे के रिश्तेदार की मौत हो गई थी, जिसके बाद आतंकियों की फायरिंग के बीच सीआरपीएफ के जवानों ने तीन साल के इस बच्चे को रेस्क्यू किया और फायरिंग वाली जगह से सुरक्षित बाहर निकाला। बच्चे के रिश्तेदार की मौत के बाद सीआरपीएफ ने बच्चे को उसके घर पहुंचा दिया। बीते तीन चार दिन पहले ही आपने खबर सुनी थी किस तरह से नौ साल के बच्चों को भी इस तरह की मुठभेड़ में आतंकियों ने मौत के घाट उतार दिया था।
सबसे बड़ा डिस्टर्बिंग हमारे लिए ये था कि जब हमने एक छोटा बच्चा देखा, दो ढाई साल के करीब जो है वो इर्द गिर्द घूम रहा है, और मीन वाइल जो है जैसे ही हम पहुंचे उस वक्त भी काफ़ी फायरिंग वहाँ से अपोजिट साइड से आ रही थी। ये जो बच्चे को हमारा सबसे पहले था कि वो व्यू ब्लॉक किया जाए और इस बच्चे को वहाँ से उठाया जाए, तो हमने अपनी गाड़ियाँ सारी लगा के, जो बीपी गाड़ियाँ हमारे पास थी उस वक्त सीआरपीएफ की थी, पुलिस की सारी व्यू ब्लॉक करके जो अपोजिट साइड से फायर आ रहा था, तो इस बच्चे को इवोकेट करना हमारी प्रायोरिटी थी। और हमने, हमारा काफ़ी चैलेंजिंग था क्योंकि सामने से फायर आ रहा था, कोई आड़ नहीं थी, कुछ नहीं था, वहाँ से उठा के हमने इसको लिया।
ये है कि जम्मू कश्मीर के राजौरी से हम आपको खबर बताएं, उससे पहले दो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। मासूम के सामने फायरिंग की वो तस्वीर जब ये घट रही थी पूरी घटना, उसके रिश्तेदार को तो मौत के घाट आतंकियों ने उतार दिया, लेकिन जवानों ने बच्चे को उस दौरान वहां से बचा लिया। ये एक और पक्ष है हमारी सेना का जो सामने आया है, जिसे मानवीय पक्ष जो समय समय पर वहाँ रह रहे लोकल लोगों की मदद के तौर पर भी सामने आता है। चाहे बाढ़ बारिश के हालात हो या फिर संकट की कोई घड़ी हो, सुरक्षा बल पूरी कोशिश करते हैं कि सिविलियंस को कम से कम नुकसान हो, लेकिन आतंकी जानबूझकर सिविलियंस वाले इलाकों पर ही निशाना बनाते हैं क्योंकि उन्हें भी ऐसा लगता है कि वो सॉफ्ट टारगेट है। लेकिन सेना ने वहां पर जवानों ने उस बच्चे को बचाया जिसकी जितनी भी तारीफ की जाए कम है। बड़ी खबर जैसा मैं जिक्र कर रही थी जम्मू।